gs ki taiyari kaise kare. अब देखो जीएस जो है ना कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, लेकिन एक तरीके से यूँ समझ लो कि एक पजल है जिसकी गुत्थी कोई सुलझा नहीं पाया है। और जीएस में माहौल क्या बन जाता है, जीएस में माहौल ये बन जाता है कि पिछली बार एक पेपर में ये पूछ लिया गया था कि करीना कपूर, कैटरीना कैफ की हाइट कितनी है, तो आपको लगा क्वेश्चन से रिलेवेंट आते हैं। आप या तो उस एक सवाल के पीछे भाग लीजिए, या इस बार के सीजीएल में अगर आप देखेंगे तो सारे के सारे रेलिवेंट क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप उसके पीछे भाग लीजिए। शुरू में स्ट्रेटेजिकली मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पर जीएस पढ़ना पड़ेगा। अब जीएस में आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, तो सबसे पहले करंट अफेयर, दूसरा अगर हम यहाँ बात करते हैं तो स्टैटिक करना पड़ेगा, तीसरा अगर मेरे भाई यहाँ पर बात करते हैं तो आपके जो सब्जेक्ट हो गए आपको वो पढ़ने पड़ेंगे। सर यकीन मानिए पढ़ना पड़ेगा, मतलब पढ़ना पड़ेगा। हम कारण बताते हैं क्यों। अब इन सब्जेक्ट में आपका हिस्ट्री भी है, इन सब्जेक्ट में आपका पॉलिटी भी है, इन सब्जेक्ट में आपका ज्योग्राफी भी है। इन सब्जेक्ट में अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो आपका history, history polity geography economics भी हो जाएगा और उसके बाद आपका साइंस हो जाएगा। साइंस में आपको यहाँ पर न्यूटन्स के लॉज नहीं पढ़ने हैं, साइंस में यहाँ पर केमिकल रिएक्शंस नहीं पढ़ने हैं, साइंस में यहाँ पर किसी का केमिकल फॉर्मूला नहीं पढ़ना, जो स्टैटिक पार्ट है ना वो पढ़ना है। मुझे भी शुरू में लगा, मैं केमिस्ट्री ऑनर्स का बंदा हूँ, मुझे लगा अरे ऑनर्स किया तेरे भाई ने केमिस्ट्री में लपेट देगा। अब भाई साहब बाद में यहाँ पर पता चला कि यहाँ पर क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं कि जो आप एलपीजी गैस अपने घर में रखे हुए हैं, जो घरेलू गैस है, उसमें महक आती है तो किस वजह के आती है, कौन सा केमिकल डाला जाता है। अब ये तो हमारे में पढ़ाया ही नहीं गया। जो सिंदूर औरतें सर में लगाती हैं उस सिंदूर में कौन सा केमिकल है ये बताओ। यहाँ पर ये हमारे केमिस्ट्री ऑनर्स का पार्ट ही नहीं था यार, हमें तो पता नहीं कौन कौन सा रिएक्शन पढ़ाया गया, जो यहाँ कर आके पता चला कि इसकी तो कोई जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे बेकिंग सोडा लाइम सोडा से ज्यादा सवाल यहाँ बनता ही नहीं है। ठीक है, बायोलॉजी में हमने क्या क्या पढ़ लिया, यहाँ पर पूरा का पूरा ग्रंथ पढ़ लिया, मानव शरीर पढ़ लिया, सब कुछ पढ़ लिया, और यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा विटामिन और ये सब कैल्शियम डेफिशिएंसी के ऊपर क्वेश्चन रह रहे होते हैं। ठीक है, तो ये बड़ा सिंपल सा होता है कि साइंस में बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी होती, लिमिटेड इसके अंदर भी जो स्टैटिक पार्ट होते हैं जो नहीं बदलते वो आपको पढ़ना होता है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर ये जो सोर्सेज हो गए, भाई हिस्ट्री इतना प्यारा है, यकीन मानो मात्र तीन पार्ट में बदला है। एक आपका हो गया एंशिएंट, दूसरा आपका हो गया मॉडर्न और तीसरा आपका हो गया मेडिएवल। आप पूरी हिस्ट्री क्यों उठाते हो, मत उठाओ ना, आप कोई एक पार्ट यहाँ पर उठा लो। जैसे मानो आप एंशिएंट आपकी इच्छा नहीं हो रही, आप यार मॉडर्न हिस्ट्री से शुरू कर लो, क्या दिक्कत है, मेडिएवल से शुरू कर लो, गांधी एरा से शुरू कर लो, दिल्ली सल्तनत से शुरू कर लो, शुरू तो करो यार, कहीं से तो शुरू करो मेरे भाई, कहीं से। ठीक है, मैंने यहाँ से कई बार उठाने की कोशिश की, सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन नहीं समझ में आता था, काली बगान और ये क्या क्या लोथल वोथल नहीं समझ में आ रहा था। फिर हमने शुरू किया मॉडर्न से, गांधी नगर से शुरू किया, इन चीज़ों को हम रिलेट कर पा रहे थे। ठीक है, तो यहाँ से एक एक करके पॉइंट्स बनाने शुरू किए, याद करना शुरू किया। तो शुरू करना पड़ेगा, एक बार में कभी नहीं होगा। मैं कह रहा हूँ दस बार चित के पट हो जाओगे, उठाओगे लूसेंट पटक दोगे, उठाओगे पटक दोगे, उठाओगे अपना कोर्स पटक दोगे, लेकिन एट the end फिर पकड़ना पड़ेगा, फिर पढ़ना पड़ेगा। पॉलिटी है, ठीक है, पांच आर्टिकल आपको याद हैं और आपके पेपर में छठा आर्टिकल आ गया, किसकी गलती है ये बताओ? आपकी गलती है, एग्जामिनर की गलती नहीं है, क्योंकि सीधा तौर पे है कि आपको कम से कम बीस से पच्चीस आर्टिकल तो याद होने चाहिए। अब पांच आपने याद किए तो आपकी भूल है ना।
आपने पंद्रह अमेंडमेंट याद करके चले गए और मान लीजिए सोलहवां अमेंडमेंट पूछ लिया गया जो आपको पता ही नहीं था, यहाँ पर मिनी कॉन्स्टिट्यूशन वाला पूछ लिया गया कि कौन से अमेंडमेंट को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं और वो आपको पता ही नहीं है सर। आपने फाइव ईयर प्लान पढ़कर गए और फाइव ईयर प्लान पढ़ के जाने के बाद वहाँ पे ऐसा हुआ कि सर आप उसमें जान ही नहीं पा रहे हैं कि यहाँ पर फलाने प्लान जो हुआ था उसमें क्या आया हुआ था। मान लीजिए कि आपने पहला, दूसरा, तीसरा प्लान पढ़ा जो हर किसी को पता है, चौथे प्लान के बारे में आपको पता ही नहीं और क्वेश्चन वहीं से आ गया, ठीक है। हरित क्रांति की शुरुआत किसने की, व्हाइट रिवॉल्यूशन किसने शुरू किया, यहाँ पर किस चीज को व्हाइट रिवॉल्यूशन कहा जाता है, गोल्डन रिवॉल्यूशन किसके लिए आया था, ग्रीन रिवॉल्यूशन किसके लिए आया था, येलो रिवॉल्यूशन किसके लिए आया था, पता ही नहीं है सर, कहाँ से क्वेश्चन आएगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है ना बहुत दिक्कत करने वाली हैं आपको। ज्योग्राफी हो गया, पूरा मानसून अच्छे से पढ़ना है आपको, पर्वत पठार और जो स्टैटिक पार्ट हो गया, ये सारी चीज़ें अच्छे तरीके से कवर करनी है। तो ये डिटेल में आपको पढ़ना पड़ेगा, वन लाइनर से काम नहीं चलने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पर आप चाहे तो किसी का कोर्स लेके पढ़ो, चाहे आप यूट्यूब से पढ़ो, चाहे आप किताब से पढ़ो, लेकिन भाई पढ़ना पड़ेगा, मतलब पढ़ना पड़ेगा, you can't skip. मैं लिटरली बता रहा हूँ, आप स्किप नहीं कर सकते। अब पढ़ लिया तो इसको रिटेन कैसे करें, तो रिटेन मेरे भाई आप यहाँ पर कर सकते हैं क्विज देकर। आप जितना ज़्यादा क्विज देंगे आपके लिए उतना ज़्यादा फायदेमंद होगा, जितना क्विज दोगे ना उतना बेहतरीन है आपके लिए, समझ रहे हैं। यहाँ पे जितना क्विज देंगे उतना बेहतरीन। क्विज से जीके याद होता है, क्विज से जितने सेक्शनल, आप एक काम करो बिहार में आ जाओ, ठीक है। बिहार में मैं जहाँ पर रहता था ना, वहाँ पर मैं देखता था कुछ नहीं, रेलवे की जो तैयारी कर रहे बच्चे होते हैं ना, पता है क्या करते हैं, पचास लोगों की एक कमेटी बना ली, ठीक है। आज एक बंदे का काम है कि वो पचास क्वेश्चन को फोटोकॉपी करवा के ला के सबको देगा, ठीक है, वहीं टेस्ट लेगा और वो सबके सॉल्यूशंस करवाएगा, वो सबको समझाएगा। कल कमेटी में दूसरे बंदे की बारी थी, स्पेशली मैंने आ, मेरे घर में एक व्यक्ति जो है वहाँ पर मेरे घर के बगल में रहते थे, किराए पे रहते थे, और उसके बाद वो जाते थे लोको पायलट की तैयारी करने। तो उनके घर में मैंने इतना देखा था कंपाइलेशन, ये सारे सेट थे। मैंने कहा ये सारे आपने लगाए? हाँ, हमारे एक पार्क में कमेटी चलता है, शाम को पचास लड़के आते हैं, हम सारे सर्कल बना के बैठे होते हैं, एक सर्कल, दो सर्कल, तीन सर्कल ऐसे करके, और उसके बाद हम सारे के सारे ये जीके के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो एक वो भी तरीका हो सकता है। तो भाई तरीके ढूंढो, बट क्वेश्चंस लगाने से वो चीज़ें बेहतर होती चली जाएंगी। तो मेरा मानना जीएस में बस इतना ही है कि आप पढ़ो, ठीक है। यहाँ स्टैटिक का पार्ट है, अब स्टैटिक भी बहुत बेहतरीन तरीके से, बहुत चैनल्स है सर, बहुत चैनल्स है जिन्होंने ट्रिक के माध्यम से करा रखा है, बहुत चैनल्स है नोबेल प्राइज़ को कैसे याद करें, हमारे शिवान सर इतना मेहनत करते हैं, आप देखिए एक बार, नीतू ढाका मैडम इतना बढ़िया मेहनत करती हैं, दीपक सर इतना मेहनत करते हैं। आपको जिनका कंटेंट बढ़िया लगता है आप पढ़िए ना। यहाँ पे इतने ऑलरेडी पीडीएफ है, वन लाइनर्स है, यूट्यूब पर, टेलीग्राम पर, हर जगह से सर्कुलेट हो रहा होता है। कितने सारे लोग हैं इंडस्ट्री में जो अच्छा काम करते हैं, फ्री में स्टैटिक की छः छः सौ सात सात सौ पन्ने की यहाँ पर पीडीएफ बनाकर, किताब बनाकर आप लोगों तक पहुँचाते हैं। मटेरियल तो है आपके हाथ में, अब आप ही नहीं पढ़ेंगे तो दुनिया में आपको कौन आगे बढ़ाने वाला है, बढ़ा ही नहीं सकता कोई यहाँ पे, ठीक है। तो इसके ऊपर भी आपको काम करना है कि जीएस में बहुत तगड़ी पकड़ बना के चलनी है।